सबका सपना होता है डॉक्टर बनना, पर डॉक्टर कैसे बने ये जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
Everyone, this is Doctor SK Singh और आज डिस्कस करेंगे हम अपने human health and disease के आगे वाले पार्ट से। I hope कि आपने फर्स्ट पार्ट देखा होगा। अगर आपने वो फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे देखिए, because एक रिदम बहुत ज़रूरी है पढ़ाई के लिए। तो रिदम बनाने के लिए आपको फर्स्ट पार्ट देखना बहुत ही ज़रूरी है। और आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर और बेल आइकन को भी दबाएं और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये जो चैनल है और मैं खुद आपके मतलब कि आपको डॉक्टर बनाने के लिए सक्षम हूँ और आपको सेलेक्ट कराऊंगा और बायो में बेहतर नंबर लेके आप आएंगे।
मेरी वॉच कहाँ गई है जी?
तो question is Widal test is used to diagnosis of. अभी हमने टीबी वो टाइफाइड पढ़ा था, टाइफाइड के रिलेटेड सारे चीज़ पढ़े थे और यहाँ पे देखो मैंने बताया था कि डायग्नोसिस जो होता है वो विडाल टेस्ट ही करता है। मतलब विडाल टेस्ट एक लेबोरेटरी जांच होती है, ब्लड टेस्ट होता है। इसमें बहुत सारे ऐसे 3 कॉलम बने होते हैं और उससे कंफर्म हो जाता है उस पेशेंट को जो टाइफाइड हुआ है। तो answer is typhoid, right. But हमें ये पता होना चाहिए कि अगर मुझे कुछ डायग्नोसिस करना है कि मलेरिया का कैसे डायग्नोस कर सकते हैं, टीबी का कैसे डायग्नोस कर सकते हैं और न्यूमोनिया का कैसे डायग्नोस कर सकते हैं। कौन कौन सा ऐसा टेस्ट है जो कोई मलेरिया को हम पता लगा सकते हैं, टीबी का पता लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम टीबी देखते हैं। टीबी हमारे इंडिया में काफ़ी कॉमन है। तो टीबी को पहचानने का सबसे बेहतर तरीका होता है that is called sputum culture. Sputum culture मतलब कि जो स्प्यूटम होता है पेशेंट का उसको कल्चर करके देखेंगे whether it is a malarial और whether is a tuberculosis और अदर इन्फेक्शन, राइट। दूसरा जो होता है हमारा जीन एक्सपर्ट जो होता है वो भी इसके लिए काफ़ी सही होता है, जीन एक्सपर्ट। और भी बहुत सारे टेस्ट कराते हैं, ठीक है। मॉन्टो टेस्ट होता है, तो मॉन्टो टेस्ट जो होता है इतना ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होता, बस स्प्यूटम टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। और चेस्ट एक्सरे से हमें चेंजेस नज़र आ जाते हैं कि उसे क्या क्या पेशेंट को हुआ है। मलेरिया के लिए हम ब्लड टेस्ट कराते हैं, बेसिकली हम स्लाइड्स बनाते हैं, ठीक है, स्मीयर बना के देखते हैं, that is thick और थिन स्मीयर। तो ब्लड स्मीयर बना के देख लेते हैं कि कौन कौन सा पैथोजन वहाँ पर ग्रो कर रहा है। And pneumonia is just that is diagnosis is based on the clinical symptom. Clinical symptom के बेसिस पे हम उसको डायग्नोसिस बना सकते हैं। और विडाल टेस्ट टाइफाइड के लिए आपका विडाल टेस्ट जो होता है वो ज़रूरी होता है। तो right answer is Widal test. So next question is typhoid fever is causes by. ये भी NEET में आया हुआ क्वेश्चन है कि typhoid fever is causes by, तो सब जानते हैं that is called Salmonella typhi. Salmonella typhi is causes the typhoid fever.
सो निमोनिया बात करते हैं। निमोनिया क्या होता है? सेकेंड ये डिजीज़ है। हमने फर्स्ट डिजीज़ में टाइफॉइड डिस्कस किया था, तो ये सेकेंड डिजीज़ है, that is pneumonia. तो वैसे ही जैसे हम लोग ने स्टार्ट किया था, सबसे पहले हम कॉस्टिव एजेंट की बात करते हैं कि who is a causative agent of this infection और this disease. तो causative agent of pneumonia is a Streptococcus pneumonia and Haemophilus influenza. अगर हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा किसी को हो जाता है तो this is the most dangerous type, this is the most dangerous type, मतलब कि उससे ओवरकम करना बहुत ही मुश्किल वाली बात होती है, क्योंकि हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा जो होता है बहुत ही एल्वलाई और ब्रोंकियोल्स के अंदर बहुत सारे पानी वानी भर देगा और मतलब सीवियर इन्फेक्शन करता है। तो Haemophilus influenza is the most dangerous one, but Streptococcus pneumonia is also cause the disease, but उसका जो साइन एंड सिम्टम है थोड़ा सा कम रहता है। मोड ऑफ इन्फेक्शन की बात करें तो मोड ऑफ इन्फेक्शन में क्या होता है कि मान लीजिए कि इसे वो है निमोनिया है और ये हेल्दी पर्सन है, ये हेल्दी पर्सन है, तो निमोनिया वाले ने कफ किया, स्नीजिंग किया, या इवन मतलब कि ग्लास को मतलब कि इसने एक ग्लास पानी पिया और उसी ग्लास में ये हेल्दी पर्सन ने पानी पिया, तो ऐसे भी इन्फेक्शन हो सकता है। तो healthy person acquire infections by inhaling a droplets and aerosol which is release by the infected person. जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है जब वो कफ करेगा, स्नीज करेगा, तो उससे जो ड्रॉपलेट्स रिलीज़ होंगे, एरोसोल रिलीज़ होंगे, और उसके सामने अगर कोई पर्सन खड़ा है और वो इम्यूनो कम्प्रोमाइज़ है, इम्यूनो कम्प्रोमाइज़ का मतलब ये होता है कि उसे उतना इम्यून सिस्टम डेवलप नहीं है उसका, हो सकता है वो HIV है, एड्स है, या मतलब HIV और एड्स वाले पेशेंट जो होते हैं usually they are not much immune system develop उनमें नहीं होता, इतना इम्यून सिस्टम धीरे धीरे डिक्लाइन हो जाता है, तो they are easy to prone with infections. तो या ऐसे किसी का इम्यून सिस्टम बहुत ही कम हो तो उसको इन्फेक्शन बहुत ही जल्दी से हो जाएगा। Even sharing the glasses और utensils is also causes the this disease. तो टारगेट ऑर्गन की बात करते हैं तो target organ is lungs and alveoli और ब्रोंकियोल्स जो होते हैं हमारे टारगेट ऑर्गन होते हैं। सो इंक्यूबेशन पीरियड की बात करते हैं तो इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है that is 1 to 3 days. 1 to 3 days का मतलब ये होता है कि अगर कोई पैथोजन अंदर आए, बॉडी के अंदर आए और साइन एंड सिम्टम जब अपीयर हो, मान लो कि आज जो है वो आया और 3 दिन बाद साइन एंड सिम्टम प्रोड्यूस हुआ, तो उसका क्या इंक्यूबेशन पीरियड हो जाएगा 1 to 3 days. So incubation period का मतलब ये होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म या पैथोजन अगर बॉडी के अंदर आता है और बॉडी के अंदर आने के बाद सिम्टम कब आते हैं, that is called incubation period. Symptom की बात करें तो as a result of this infection स्ट्रेप्टोकोकस जो भी इन्फेक्शन हो रहा है, सो the alveoli और bronchioles are get filled with the fluid. तो एल्वोलाई और जो ब्रोंकियोल्स है उसके अंदर पानी भर जाएगा, तो हमें सांस लेने में बहुत दिक्कत होगी क्योंकि यहाँ पे एयर सही से आ नहीं पाएगा। So that is difficulty in breathing, breathing बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगी, सांस सही से नहीं ले पाएंगे। इसके अलावा और भी सिम्टम है जैसे फीवर है, चिल्स है, कफ है, हेडेक है। So this is a symptom related to the like pneumonia. And severe condition, अगर हम सीवियर कंडीशन के बारे में बात करें, सीवियर केसेस के बारे में बात करें कि अगर ये सही से आराम नहीं आता और सीवियर केसेस में और क्या हो सकता है, the lips and fingers, जो भी पेशेंट के लिप्स और फिंगर होंगे और नेल्स होंगे, the nails may be grey to blue, grey to blue, मतलब ग्रे टू ब्लू हो जाएगा, मतलब कि ग्रे कलर से ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, ग्रे कलर से ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाएगा ये सीवियर केसेस में, कि अगर सही से उसे सही से ट्रीट ना किया जाए तो सीवियर केसेस में ये सारा पॉसिबल हो पाएगा। तो डायग्नोसिस जो है बेसिकली हम डायग्नोसिस किस पे बनाते हैं कि क्लिनिकल सिम्टम्स के, क्लिनिकल फीचर्स के बेसिस पे, कि उस पेशेंट के अंदर जो जो अभी अभी क्लिनिकल सिम्टम्स बताया है, क्लिनिकल फीचर बताया है, उसके बेसिस पे हम डायग्नोसिस बना सकते हैं। और लैब रिपोर्ट्स हम करके देखेंगे कि कौन सा इन्फेक्शंस कॉमन है, उसके बेसिस पे हम डायग्नोसिस बना सकते हैं। ट्रीटमेंट की बात करें तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देखें, जैसे अगर पेशेंट को सर दर्द है या बुखार है तो उसी हिसाब से ट्रीटमेंट देंगे, that is called symptomatic treatment. और नेबुलाइजेशन विद the Asthalin, या डिपेंड करता है कि अगर उसे कुछ चेस्ट कंजेशन है, सांस लेने में दिक्कत है, तो there are lot of medicine जो कि हम नेबुलाइजेशन में डाल के उसे नेबुलाइज कराते हैं, और ऑक्सीजन को भी नेबुलाइज करा सकते हैं। तो ये बेसिक बेसिक ट्रीटमेंट होता है निमोनिया का, समझ गए। तो बात करते हैं कॉलरा से। तो कॉलरा का जो कॉजेटिव एजेंट है that is called Vibrio cholerae. Vibrio cholerae से कॉलरा होता है। इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है इसका 2 से 3 दिन तक होता है, यानी 2 से 3 दिन तक साइन एंड सिम्टम अपीयर हो जाते हैं। सिम्टम की बात करें तो patient start frequency of stool, that is stool frequency which is a white rice water colour, मतलब बिल्कुल वाइट वाइट कलर का स्टूल पास करेगा। बहुत फ्रिक्वेंसी उसकी ज़्यादा हो गई, करीब पूरे दिन में 10 से 15 बार 20 बार तक हो सकती है। पूरा पेशेंट लेथार्जिक हो जाएगा, रिपीटेड वॉमिटिंग हो गई, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा स्टूल पास हो रहा है और वॉमिटिंग हो रही है, तो पेशेंट ऐसे ही लेथार्जिक हो जाएगा। ब्लड वॉल्यूम उसका कम हो जाएगा क्योंकि ब्लड में मैक्सिमम ब्लड में वाटर हो जाता है, तो ब्लड वॉल्यूम इसका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ब्लड वॉल्यूम किसी का कम होगा तो क्या हो जाएगा, बीपी कम हो सकता है, तो ये कोमा में भी जा सकता है। अगर सीवियर कंडीशन होगा तो बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है। तो कॉलरा जो होता है लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है। तो इसे कैसे हम डायग्नोसिस करते हैं, that is called microscopic examination of stool. Stool को एग्जामिन करके हम बता देंगे कि उसे कॉलरा हुआ है।
सो मोड ऑफ इन्फेक्शन के बारे में बात करते हैं कि मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या होता है, कि सेम टाइफॉइड की तरह होता है। It is a faeco oral route. Faeco oral route का मतलब होता है कि जो इसके कॉलरा के पैथोजन होते हैं वो फैकल मैटर में होते हैं। तो फैकल मैटर में कॉलरा के पैथोजन हैं, ठीक है, और मान लीजिए कि फीकल मैटर है तो इससे हाउस फ्लाई इसके ऊपर बैठेंगे फीकल मैटर पे, और यही हाउस फ्लाई आपके पानी पे, ड्रिंकिंग वाटर पे बैठ जाएं या आपके खाने पे बैठ जाएं, तो ये पैथोजन जो है उन्होंने क्या किया, ट्रांसफ़र कर दिया। फीकल मैटर से pathogen is transfer into the water, transfer into the food articles, right. जितने भी बाज़ार की चीज़ें होती हैं, बाज़ार की चीज़ों में अक्सर क्या होता है कि हाउस फ्लाई बैठी रहती हैं, बैठती हैं, उठती हैं, और वही सेम चीज़ अगर आप खाते हो तो there is chances to the infection. तो that is called faeco oral route. Faeco oral route कहने का मतलब है usually the cholera pathogen is present in the faecal matter. So house fly उसके ऊपर बैठेंगी, कॉलरा वाले मतलब कि हाउस फ्लाई उसके ऊपर बैठेंगी, उन्होंने इस पैथोजन को लिया, पैरासाइट को लिया और वाटर के साथ, फूड पार्टिकल्स के साथ कंटामिनेट कर दिया, और यही फूड पार्टिकल्स अगर हम खाएंगे तो हमें भी कॉलरा हो जाएगा, राइट। सो इसलिए हम अपने पानी को बिल्कुल डिसइनफेक्टेड रखेंगे, बिल्कुल, और खाना को बिल्कुल ढक के रखेंगे, तो इससे चांसेस कम होगा कि कॉलरा हो जाए। अगर किसी को कॉलरा हुआ है तो house fly act as a vector because it transfer the disease from one route to the another route, therefore they are called vector. Treatment की अगर हम बात करें तो पेशेंट बहुत ज़्यादा वॉमिट कर रहा है, लूज मोशन हो रहा है, तो उसको पानी बहुत ज़्यादा निकल गया बॉडी से, तो ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा, तो उस पानी को रिप्लेस करना, the rapid replacement of the fluid and electrolytes by the oral rehydration therapy, that is ORS, oral rehydration salt. So this is important medicine. Along with the some antibiotic is given depending on the situation of this patient. तो अलग अलग एंटीबायोटिक भी होती हैं कॉलरा के, तो हम उसको दे के बचा सकते हैं। तो डिप्थीरिया आप देखते हैं कि डिप्थीरिया हमारा अदर बैक्टीरियल डिजीज़ है, फोर्थ नंबर डिप्थीरिया। तो causative agent is Corynebacterium diphtheria. Corynebacterium diphtheria basically जो होता है वो हमारे गले में इन्फेक्शन कॉज करता है। तो डिप्थीरिया जो होता है it is the most common age group children up to the 5 year, मतलब कि बच्चों में ज़्यादातर ये देखने को मिलता है, और विंटर सीजन काफ़ी फेवरेबल होता है इसके इन्फेक्शन के लिए। तो winter season aggravate the diphtherial infections. Symptom की बात करें तो they start with the sore throat, chills with the mild fever, vomiting, headache and difficulty in breathing. So this is a that is a symptom. But अगर सीवियर कंडीशन देखा जाए तो अगर ये सारे चीज़ों को इग्नोर कर दिया जाए, अगर कोई डॉक्टर उसे डायग्नोस ना कर पाए या पेशेंट हॉस्पिटल तक ना पहुंच पाए, तो सीवियर कंडीशन में क्या होगा कि नोज़ से ब्लीडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। That is called nose से ब्लीडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। और इसके अलावा जो गले में थ्रॉट पे ग्रेस कलर का मतलब कि डिपोजिशन स्टार्ट हो जाएगा। So this is usually in a late stage. Late stage में क्या होगा कि गले के ऊपर एक ग्रेस कलर का डिपोजिशन होने लगेगा, नोज से ब्लीड होने लगेगा। So this is usually symptom of the diphtheria. So next अपने डिजीज़ के बारे में बात करते हैं, that is the disease causes by the bacteria. Fifth disease that is tuberculosis. Tuberculosis is also called Koch disease, Koch disease भी बोलते हैं। और हमारे इंडिया में टीबी काफ़ी कॉमन होता है और एमबीबीएस में मतलब सेकेंड ईयर से फाइनल ईयर तक और इवन फाइनल ईयर के बाद इंटर्नशिप तक पूरा हम टीबी वाले पेशेंट से ही घिरे रहते हैं। मतलब सेकेंड ईयर में भी टीबी पढ़ना है, थर्ड ईयर में करना है, फाइनल ईयर में पढ़ना है, इंटर्नशिप में भी देखना है टीबी वाले पेशेंट। इंडिया में बहुत ज़्यादा टीबी कॉमन है। पॉजिटिव एजेंट की बात करें तो Mycobacterium tuberculosis is a causative agent. This is a bacteria which is causes the TB, right. तो मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या होता है कि यूजली जो पेशेंट होते हैं जिन्हें टीबी होता है, तो टीबी वाले पेशेंट के सामने अगर मैं खड़ा हो जाऊं और उसने एरोसोल ड्रॉपलेट, स्नीजिंग, कफिंग किया और मैंने इनहेल कर लिया उस चीज़ को, तो हेल्दी पर्सन भी उससे इन्फेक्टेड हो सकता है। बट हेल्दी पर्सन जो होता है, अगर बहुत अच्छे इम्यून सिस्टम है, इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग है तो नहीं हो सकता है। तो अगर इम्यून सिस्टम बहुत वीक है और मतलब कि तो उससे इन्फेक्शंस होने के चांसेस हो सकते हैं। सिम्टम जो होते हैं, फीवर ऑफ एंड ऑन होगा। Basically the evening rise is a prominent feature. शाम के समय थोड़ा सा बुखार हो जाएगा, फिर हट जाएगा, फिर बुखार होगा, तो ऐसे चलता रहता है। Night sweating is also a prominent feature. Patient में नाइट स्वेटिंग काफ़ी ज़्यादा होगा। Cough more than 2 week and weight loss, history of weight loss, उसके कपड़े ढीले पड़ गए पहले से। So this is a usually symptom of the tuberculosis. और भी बहुत सारे सिम्टम होते हैं, तो but this is a main symptom. और जो टारगेट ऑर्गन होता है वो लंग्स होता है, बट लंग्स के अलावा भी बहुत जगह टीबी होता है, जैसे एब्डोमिनल टीबी होता है, ब्रेन टीबी होता है, मेनिंजल टीबी होता है, इवन रिप्रोडक्टिव पार्ट जो होते हैं, फेलोपियन ट्यूब भी इन्फेक्टेड हो सकता है टीबी से। सो टीबी हर जगह कॉमन है, मतलब कि लंग्स के the primary site is the lungs, but apart from the lungs there are the various organ which is affected by the TB. So अब हम बात करते हैं लेप्रेसी की। लेप्रेसी जो होता है उसे हेंसन्स डिजीज़ कहते हैं। ये भी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के थ्रू होता है। The causative agent of leprosy is Mycobacterium leprae. जैसे अभी हमने ट्यूबरक्लोसिस पढ़ा था, तो ट्यूबरक्लोसिस का जो कॉस्टिव एजेंट था माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस वाला, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस वाला होता है। अभी यहाँ पे देख सकते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, बट इसी की फैमिली का होता है Mycobacterium leprae is causes the leprosy.
तो leprosy is discovered by this bacteria is first discovered by the Hansen's, therefore this disease is also called Hansen's disease. इसे कुष्ठ रोग भी बोलते हैं। सिम्टम क्या होगा कि स्किन के ऊपर ऐसे ऐसे पैचेस आने स्टार्ट हो जाएंगे, वाइट वाइट पैचेस आने स्टार्ट हो जाएंगे। The light colour patches on the skin. Thickening of the nerves, this is important features. जो भी हमारे नर्व्स होंगे उनमें थिकनिंग हो जाएगा। And partial and loss of sensation of the affected part of the body, जो भी affected part of the body होगा उसमें सेंसेशन लॉस धीरे धीरे स्टार्ट हो जाएगा। इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है काफ़ी लंबा होता है। The infection period is approx 2 to 5 year। एक बार ये बैक्टीरिया अंदर आ गया तो 2 से 5 साल के बाद साइन एंड सिम्टम अपीयर होंगे। But it is a curable disease, there are lot of treatment is there. The tablet dapsone एक आती है, टैबलेट डैप्सोन 100 mg देते हैं और इसके अलावा रिफैम्पिसिन देते हैं। तो ये एक्चुअली ट्रीटमेंट मोर्टेलिटी है। अगर हम अच्छे से डायग्नोज बना लेते हैं और पेशेंट सही समय पे डॉक्टर के पास पहुंच जाता है तो there is a cure of the leprosy और हैंसन्स डिजीज़। तो नेक्स्ट हमारा जो डिजीज़ है that is called anthrax. Anthrax के बारे में पढ़ते हैं। तो एंथ्रेक्स का जो कॉस्टिव एजेंट है that is called Bacillus anthracis. AIIMS में आया हुआ क्वेश्चन है कि what is the causative agent of anthrax. तो एंथ्रेक्स का जो कॉस्टिव एजेंट है बेसिलस एंथ्रेसिस है। तो इन्फेक्टेड यूजली जो एंथ्रेक्स होता है it is a disease of the animals. A for the anthrax, A for the animals, right. So this is a basically disease of the animals. तो यूजली ये जो बीमारी होती है एनिमल से होती है, A for anthrax, A for the animal. तो usually this disease is present in animals, but animals से कैसे ह्यूमन बीइंग में आएगा वो अभी बात करते हैं। तो infected animals shedded their discharge from the mouth, nose and rectum into the soil. और इस सॉइल में बहुत सारे large number of Bacillus anthracis होते हैं। तो अगर इस सॉइल से अगर ह्यूमन बीइंग कॉन्टेमिनेटेड हो जाता है तो there is chances to the developing of the anthrax. तो बेसिकली the farmer होते हैं जो कैटल्स वगैरह बहुत पास में रहते हैं कैटल्स के, तो वो ज़्यादा इससे इन्फेक्टेड होते हैं। So the human anthrax contracted by the animals by the directly और इनडायरेक्टली। एक बार क्या हुआ था सितंबर 2011 I think, मुझे एग्जैक्टली डे पता नहीं है, तो उस समय कुछ वॉर के टाइम में कुछ लोग एनवेलप में भर के और ये बेसिलस एंथ्रेसिस को भेजते थे। तो ये कब कैसे हुआ था मतलब एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है, बट एंथ्रेक्स को लोग भेजते थे, जैसे ओपन किया उसको इन्फेक्शन हो गया, right. So the disease may be the cutaneous, मतलब कि क्यूटेनियस का मतलब the disease may be infected on the your skin, nose, palm, ये सारे चीज़ पे इन्फेक्ट करेगा। पल्मोनरी सांस लेने में प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएंगी, ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो जाएगी। इंटेस्टाइनल का मतलब होता है कि they cause of the loose motion, vomiting, diarrhoea. So ये anthrax itself the most dangerous disease, क्योंकि उसे हम जल्दी से डायग्नोस ही नहीं बना पाएंगे कि उसका हुआ क्या पेशेंट को एग्जैक्टली।
तो और भी बहुत सारे बैक्टीरियल डिजीज़ हैं, जैसे इवन STDs के जितने भी होते हैं, जैसे सिफिलिस हो गया, गोनेरिया होगा, वो भी बैक्टीरियल डिजीज़ है, तो मैं कभी और डिस्कस करूँगा। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए सारा चीज़ एक तरह से सोचिए कि एक सेवा है। और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बताएं, क्योंकि ये चैनल जो है आपको NEET, AIIMS और जिपमर में सफलता दिलाएगा। और लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को, क्योंकि जब भी आप लाइक करते हैं तो बहुत मोटिवेट मिलता है। मैंने यूजुअली देखा है कि अगर मैं कुछ डिफरेंट टाइप के वीडियो अगर बनाता हूँ, जैसे how to crack the NEET या कैसे पढ़ें, तो उस बच्चों को बहुत ज़्यादा देखा जाता है उस वीडियो को, और पढ़ने वाले वीडियो को कम देखा जाता है। तो ये जो है, मतलब मुझे जहाँ तक लगता है कि जैसे बहुत सारे बच्चे होते हैं वो प्लान बनाने में ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं कि सर चलो प्लान बना लिया जाए कि हाँ ऐसे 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 पढ़ना है, बट एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं, पढ़ नहीं पाते हैं। तो आपको एग्जीक्यूट करना है, पढ़ने वाली चीज़ों को ज़्यादा देखना है रेदर देन प्लानिंग। प्लानिंग तो आपने बना लिया है कि हाँ NEET में मुझे सफल होना है, डॉक्टर बनना है, स्टेथोस्कोप चाहिए, तो प्लानिंग के साथ साथ आपको एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत है, मतलब कि उस पर आपको फोकस करने की ज़रूरत है ताकि बेहतर से बेहतर रिजल्ट आ जाए। और ये तभी हो पाएगा जब आप पढ़ेंगे। सारी वीडियो के देखिए, बहुत मेहनत करके मैं बनाता हूँ, ठीक है, इन सारे वीडियो को अच्छे से देखिए, बहुत ही फ़ायदा मिलेगा आपको। तो अब हम बात करते हैं डिजीज़ेस कॉजेज बाय वायरसेस। अभी तक हमने क्या पढ़ा कि सारे जो डिजीज़ हैं बैक्टीरियल डिजीज़ के बारे में पढ़ा। अब हम वायरस से होने वाले डिजीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे, समझेंगे कि वायरस जो होता है कैसे कोई डिजीज़ को करता है और इसको डिजीज़ को होने के लिए क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो जो सबसे पहले वायरस जो होता है, वायरस तो बहुत सारे डिजीज़ को कॉज करता है। तो first disease is called common cold. Common cold का जो कॉस्टिव एजेंट है that is called rhinovirus. तो rhinovirus is a causative agent of the common cold. Mode of infection की अगर हम बात करें तो जो भी हेल्दी पर्सन है they are acquired infection by the droplets और release droplets, this droplets is releases by the infected person, either inhaled directly or transmitted through the contaminated object like pen, books, cups, doorknob, computer keyboard and mouse. यानी आपने देखा होगा कि अगर घर में किसी को कॉमन कोल्ड हुआ है तो there is chances of transmission of common cold to all the member, family member, right. तो कॉमन कोल्ड अगर किसी को हो जाएगा तो उसका मोड ऑफ इन्फेक्शन जो है, मोड ऑफ इन्फेक्शन का रेट जो है काफ़ी ज़्यादा होता है और हर इंडिविजुअल को होने का खतरा रहता है। सिम्टम की अगर बात करें तो they are infected to the nose and respiratory tracts. तो नोज़ होगा तो रनिंग नोज़ होगा, कंजेशंस होगा, डिस्चार्ज होगा नोज़ से, रेस्पिरेटरी पैसेज में डिस्टर्बेंस होगा, सांस लेने में दिक्कत होगी, सोर थ्रोट होगा, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस, वॉइस में चेंज आएगा, cough, headache, tiredness. So they are the symptom of the common cold. Now treatment की अगर बात करें तो कोई एज सच कोई ट्रीटमेंट नहीं है because of the viral infection, तो ये अपने आप 3-4 दिन के बाद मतलब कि ठीक हो जाएगा, but there is no specific treatment is available. अगर सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट का मतलब ये होता है कि अगर पेशेंट को फीवर है, रनिंग नोज़ है तो उसे पैरासीटामोल, लिवोसिट्रिजिन दे देंगे, खांसी है तो कफ सिरप दे देंगे, तो that is called symptomatic treatment. तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट यूजली हम इस पेशेंट को देते हैं और उससे प्रोटेक्ट करते हैं। सो कैसा लगा ये video human health and disease का, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, और आपका जो कमेंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा मेरे पूरे इस वीडियो को रेट और रिव्यू करने के लिए। तो कमेंट ज़रूर कीजिए, बताइए कि कैसा लगा, अच्छा लगा, ख़राब लगा, कुछ भी है ज़रूर मुझे बताइए। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि हम सब एक मिल के एक बेहतर सोसाइटी डेवलप कर सकें। अब वो स्लोगन छोड़ दीजिए, आपने मूवी देखा होगा सुपर 30, उसमें ऋतिक रोशन बोलते हैं अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा। एग्जैक्टली यही है, अब डॉक्टर का बेटा डॉक्टर नहीं बनेगा। जो होनहार है, जो मेहनत कर सकता है, जिसके दिल में जुनून है, वो मेहनत करने की आग है, वो डॉक्टर बनेगा। और मैं उनके साथ हूँ, मैं उनको डॉक्टर बना के छोड़ूंगा। मेरे साथ बने रहें। Thank you so much.